हेलो माय फ्रेंड्स, और मैं जैसा कि आपको जीटीयू रिलेटेड हमेशा अपडेट लेके आता रहता हूँ और आपके लिए अच्छी अच्छी अपडेट लेके आता हूँ, तो मैं यहाँ पे आपको वन बाई वन जीटीयू के सारे जीटीयू से जितने भी अपडेट अभी आ रहे हैं, मैं आपको सारा एक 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 अपडेट्स आपको वन बाई वन बताऊँगा। जैसे कि अभी हमारे एग्जाम ऑफलाइन होंगे या ऑनलाइन होंगे, कॉलेज से रिस्पांस क्या मिल रहा है, जो कॉलेज के टीचर है, प्रिंसिपल है, उनका रिस्पांस क्या मिल रहा है, हमें हमें हमारी फ़ीस सबमिट हो गई है तो इससे इसके बाद हमारा क्या प्रोसेस हो सकता है, हमारा एग्जाम होगा कि नहीं होगा, हमारे कैसे किस प्रोसेस में, क्योंकि डेट एक्सटेंड होते जा रहा है, क्योंकि देख रहे हो कि पहले फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर जो अभी कुछ दिन में स्टार्ट होने वाला था, फिर हुआ टेंथ से, फिर अभी फिफ्टीन से, फिर अभी शायद और एक्सटेंड हो सकता है, क्योंकि प्रिपरेशन उस लेवल की अभी कॉलेजेस की नहीं है, क्योंकि कॉलेज कोई भी एग्जाम लेना नहीं चाह रहा है। लेकिन अभी हमारी फ़ी भी सबमिट हो गई, कॉलेज का सिलेक्शन भी हो गया है, तो हम यहाँ पे सब चीज़ देखेंगे वन बाई वन करके कि हमारा क्या आगे का प्रोसेस हो सकता है। अगर जो आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें। और मैं और मेरा एक भाई है, दोनों मिलकर हम आपको जीटीयू के रिलेटेड अपडेट देते रहते हैं और ज़्यादातर वो सही ही होता है, क्योंकि हम गलत कभी भी देते नहीं, हम मिसलीड कभी स्टूडेंट्स को करते नहीं। तो देखो यहाँ पर पहले पहली बात, हमारा एग्जाम जो होगा ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। तो देखो ये जो कंडीशन है कि हमारा जो फी लिया जा रहा है किस लिए कि ऑफलाइन आपका एग्जाम होगा, तो यहाँ पे और कॉलेज में हमें हमने चूज कर लिया है, लेकिन यहाँ पे चांसेस नहीं बन रहा है। अगर जो आप कॉलेज टीचर से बात करोगे या प्रिंसिपल से बात करोगे या किसी से भी बात करोगे तो यही वो बोल रहे हैं कि आपका जो एग्जाम होगा ना ऑनलाइन होने का ज़्यादा चांसेज है। और देखो यहाँ पे दूसरी चीज़ और मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ कि देखो यहाँ पे जो कुछ बच्चे जो क, जो हमारे जो स्टूडेंट्स होते हैं वो कहाँ के आउट ऑफ स्टेट हैं, तो उनके लिए फिर फेज बाई फेज एग्जाम होगा। जैसे लास्ट लास्ट सेमेस्टर में भी क्या हुआ था कि जिसको ऑनलाइन देना है दे दे, अगर जो ऑफलाइन चूज करता है तो ऑफलाइन दे सकता है, लेकिन वो कॉलेज के कंडीशन पे कॉलेज कब तैयार होगा उसके बाद फिर उसका ऑफलाइन भी एग्जाम हुआ था। तो उसी तरह इस बार भी क्या हो रहा है, इस बार हमारा एग्जाम तो ऑफलाइन हो रहा है, लेकिन शायद कुछ ट्रेवल रिस्ट्रिक्शन और कुछ भी कारणों की वजह से कोई स्टूडेंट्स नहीं आ पाता है अपने एग्जाम देने के लिए, अपने सेंटर पर नहीं पहुंच पाता है, तो उसके लिए क्या फेज बाई फेज फिर से दूसरा फेज में फिर से एग्जाम होगा। तो उस तरह को कंडीशन अभी बना रहे हैं, तैयार कर रहे हैं। जैसा मैंने पहले भी आपको बताया था कि फेज बाई फेज एग्जाम हो सकते हैं। अब देखो वैसा ही होने वाला है, क्योंकि जो कैंडिडेट्स नहीं आ पा रहे या जिनको उस टाइम पे कोविड हो गया, तो उसके लिए कोई भी रिस्क लेना नहीं चाहेगा, कोई भी अपने लाइफ को रिस्क करना नहीं चाहता कोविड के चलते, तो वहाँ पे वो ना ना तो एग्जाम दे पाएगा, तो उसके लिए क्या फिर बाद में वो कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन जैसे भी करके उसको उनका एग्जाम बाद में होगा, जिनको भी इस तरह का प्रॉब्लम हो। तो मैं नहीं चाहता हूँ कि किसी को कोविड हो या कुछ भी हो। और देखो ये किसी को पहले पता नहीं होता है कि उसको होने वाला है नहीं होने वाला है, शायद एग्जाम के टाइम पे कुछ हो जाए तो उसको फिर इन्फॉर्म करना पड़ेगा कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन को, ये मतलब बहुत प्रोसेस हो जाएगा। एक तो पहले से ही वो आप एक मेंटल स्ट्रेस, क्योंकि अगर किसी को कोविड होता है तो एक मेंटल स्ट्रेस अलग से ही आती है, और उसके साथ में अगर जो उसको फिर कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन को आपको ये करो, फिर उसको एप्लीकेशन लिखो, बहुत सारी चीज़ें प्रक्रिया होने वाली है बीच में। तो इसके लिए मैं हमारा डिमांड भी था कि हमारा एग्ज़ाम जो पहले पिछले सेमेस्टर का जैसा था वैसे ही फिर से हो जाए, लेकिन लग नहीं रहा है कि वैसे एग्ज़ाम होगा। लेकिन क्योंकि यहाँ पे ज़्यादातर चीज़ें जो ऑफलाइन ही मतलब कराने के मूड में तो हैं, लेकिन जिस तरीके से हमारे कोविड केसेस बढ़ रहे हैं, लेकिन तैयारी तो हो चल रही है, लेकिन देखो कहाँ तक पहुँच पाती है। लेकिन हमारा ये तो टारगेट है कि दिसंबर में, शायद दिसंबर का जो आपका डेट जो आ चुका है वो उस तारीख से तो स्टार्ट नहीं होगा, कुछ एक्सटेंड फिर से होगा ही होगा, क्योंकि केसेज अभी कम नहीं रहे। केसेज यहाँ अहमदाबाद या फिर जो जितने भी मेट्रो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ है, अहमदाबाद हो गया, सूरत हो गया, वडोदरा, राजकोट, यहाँ केसेज बढ़ ही रहे हैं। तो यहाँ का टीचर या फिर यहाँ का कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन अपने ऊपर रिस्क नहीं लेना चाहेगा कि हम एग्जाम फिर से करवाएँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। किसी को भी कोविड होता है तो उसके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकता है। और एक स्टूडेंट्स यहाँ से वहाँ ट्रैवल करेगा, कुछ आउट ऑफ स्टेट से आएंगे, उनके लिए भी व्यवस्था करना, ढंग से चीज़ें सब चीज़ सही करना, तो वहाँ पे वो फिजिबल नहीं हो पा रहा है उनके लिए। और देखो ये आप ऐसे ही बोल सकते हो कि हमारी फ़ी की फ़ी फिर क्यों ली गई है, जैसे आपने फ़ी जो सबमिट किया है कि छः सौ रुपये पर स्टूडेंट, तो ये देखो ये सेमेस्टर फ़ी हमेशा लगता ही लगता है। एग्जामिनेशन फ़ी जो होता है हर हर सेमेस्टर के एग्जाम में, हर सेमेस्टर के एंड में आपका एग्जामिनेशन होता है, उसके लिए आपको एग्जामिनेशन फ़ी देना ही पड़ता है, चाहे आप ऑनलाइन दो या ऑफलाइन दो, आपको तो फ़ी देना ही पड़ेगा। ऊपर से देखो ये भी होता है कि अभी अभी हमारे पास, उनके पास भी देखो अभी आपने हॉस्टल फ़ीस सबमिट नहीं किया, बहुत सारी चीज़ नहीं किया, लेकिन आपके कॉलेज का जो स्टूडेंट्स हैं या फिर जो उनके लॉजिस्टिक्स जितने भी अप्लाई होते हैं उनको सब चीज़ चला तो रहे हैं अभी। ऐसा तो नहीं हो कि आपका जो डिग्री है वो डिग्री बन के नहीं आएगा या फिर आपको कुछ नहीं बन के आएगा। तो डिग्री, आपके मार्कशीट, ये सब कहाँ से बन के आएंगे? उनके लिए तुमको पैसा चाहिए ना, वो सारा चीज़ तो गवर्नमेंट से गवर्नमेंट से नहीं ले सकते, उसीलिए कुछ लेते हैं ना कि आपका क्या होता है, टीचर का जो एक टीचर जो आपके जो प्रोफेसर होते हैं उनका पैसा गवर्नमेंट देती है, लेकिन वहाँ पर बा, बाकी जो दूसरे जो लॉजिस्टिक्स जो अप्लाई होते हैं जीटीयू के जो होम सेंटर में, जैसे एग्जामिनेशन फ़ी आपका जो आप जैसे मान लो आप फिर से रीचेक के लिए डालते हो कॉपी, तो आपका फिर से मार्कशीट जाता है, फिर से बन के आता है। तो इन सब के लिए सारा जो पैसे का क्रिएशन होता है वो कहाँ से होता है? हमारे एग्जामिनेशन फ़ी से ही होता है ना। तो इसीलिए एग्जामिनेशन फ़ी आपका तो लगेगा ही लगेगा, आपका एग्जाम ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, क्योंकि आपके पास मार्कशीट आएगा, उनके अकॉर्डिंग उनको उस तरह की तैयारी करना होता है, सारी चीज़ें कैसे क्या करनी है नहीं करनी है, कुछ कॉपियाँ ट्रेवल करवानी होती है, तो कुछ मतलब बहुत सारी चीज़ें होती है जो इंटरनल मैटर है उनका, जीटीयू का इंटरनल मैटर है, उसी के लिए वो पैसे लेते हैं क्योंकि जाकि वो प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि ये देखो इन इन जो आप इन इनसे जो पैसे लिया जाता है, जो स्टूडेंट से पैसे लिया जाता है, वो पैसे का कोई उनको फ़ी देना या फिर प्रोफेसर को फ़ी देना, इन सबसे कोई रिलेटेड नहीं होता है इनसे, क्योंकि उनका फ़ी बहुत ज़्यादा हाई होता है तो इनसे आपका होगा भी नहीं। तो वो क्या होता है, जितने भी लॉजिस्टिक्स सपोर्ट जो होते हैं ना, वो सब बस इस फ़ी से लिया जाता है और उससे तैयार किया जाता है। और इससे ये भी होता है कि तैयारी ये देखते हैं ना कि कौन कौन सा, अब देखो मान लो कि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं कि अभी देखो इस टाइम पे क्या है कि कोविड के कारण बहुत सारे स्टूडेंट्स एग्जाम देना नहीं चाह रहे होंगे, या बहुत सारे जिनकी बैकलॉग पहले से पड़ी होगी वो चाह रहे होंगे चाहे छोड़ो यार इस बार तो टाइम निकल गया तो फिर अगले इस बार भी छोड़ ही देते हैं। तो वैसे कुछ कुछ स्टूडेंट्स होंगे, तो अब देखो मान लो कि वो प्रिपरेशन उसी हिसाब से करेंगे ना जो जिन्हों जो जो फीस सबमिट किया है उनके लिए वो प्रिपरेशन करेंगे। अब जो फीस सबमिट किया ही नहीं है तो वो पहले से ही अलग हो जाएंगे, उनको सोच लेंगे कि चलो अब इनका इनका प्रिपरेशन किया था। और एक क्या होता है कि आप फीस सबमिट करने के बाद ना आपकी मेंटली मेंटल स्टेबिलिटी भी हो जाती है कि मुझे प्रिपरेशन करनी है। अगर जो आप सोच लो कि कोई कोई एग्जामिनेशन हो रहा हो, आप उसमें फीस सबमिट नहीं करो, विदाउट फी ऐसे एग्जाम देने जाते हो, तो आप एक कैजुअल माइंड में देने जाते हो कि यार क्या है नहीं है ऐसे वैसे करके सोच के जाते हो, एक एक नॉर्मल थिंकिंग जो हमारी होती है। लेकिन अगर जो आपने फ़ी सबमिट किया है तो उस एग्जाम को, और ये तो आपके सेमेस्टर की एग्जाम है तो ये आपके बहुत ही अच्छे तरीके से देते हो। तो यहाँ पे फ़ी के रिलेटेड आप टेंशन मतलब कि फ़ी मेरी सबमिट होगी तो एग्जाम होगा कि नहीं। फ़ी सबमिट इसलिए होता है ताकि आपका थोड़ा सा जो उसका लॉजिस्टिक सपोर्ट्स मिले, उन सब जो जो हमारे जीटीयू का उनको सपोर्ट मिले चीज़ों को चीज़ों को सही ढंग से करने में। क्योंकि देखो अभी यहाँ पे क्या हो रहा है कि बहुत ज़्यादा ट्रेवलिंग बढ़ेगी, जैसे आपकी फ़ी तो बढ़ी भी नहीं है, अगर देखो तो आपकी एग्जामिनेशन फ़ी बढ़ी भी नहीं है, लेकिन आप दूसरे दूसरे एग्जाम का जो कोई भी आप देखोगे ना, दूसरे दूसरे एग्जाम, चाहे कोई भी कंपटीशन या कोई भी लेवल का एमबीए या फिर गेट या किसी भी एग्जामिनेशन का, उसकी फ़ी थोड़ी सी इंक्रीज हुई है, लास्ट ईयर से थोड़ी सी इंक्रीज हुई है। किस लिए? क्योंकि उनको कोविड में लॉजिस्टिक्स सपोर्ट जो करना है ना, उनको उसमें ज़्यादा लगेगा। आपके लिए मास्क को अवेलेबल कराना, सैनिटाइजर अवेलेबल कराना, आपके जो डिस्टेंस है डिस्टेंस बाई डिस्टेंस को सीट करवाना, तो वहाँ पे उनको क्या पैसे थोड़ा ज़्यादा लगेंगे। क्योंकि अगर जो मान लो कि आप एक रूम में पहले पहले फोर्टी या फिफ्टी स्टूडेंट्स को कैरी आउट करवाते थे एग्जाम के लिए, लेकिन अभी वहाँ पे क्या ट्वेंटी या थर्टी, तो आप देखो टेन स्टूडेंट के लिए एक अलग से आपको पूरा व्यवस्था करना पड़ेगा हर हर रूम से, तो सोचो कितने सारे कैंडिडेट्स हो जाएंगे, तो इसलिए वो थोड़ा सा फी भी इंक्रीज हो जाएगा, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और आपको ऐसा तो यहाँ पे आपको हुआ भी नहीं है, तो आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है कि आपके लिए ऐसा कुछ हुआ भी नहीं है, आपको बस नॉर्मल चीज़ें चल रही है, वैसे चल रही है। तो यहाँ पर आप टेंशन मत लो, आपकी एग्ज़ाम ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, आपकी अभी नीड ये होनी चाहिए कि आप प्रिपरेशन अच्छे से करते रहो। अगर जो ऑनलाइन होता है, ऑब्जेक्टिव बेस्ड होता है, तो वो भी आपके लिए बेस्ट है, उसमें भी आपको पढ़ना ही पड़ेगा। देखो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव बेस्ड होता है तो ऑब्जेक्टिव में आपको पूरा थोरो पढ़ना पड़ता है। यहाँ पे भी ये भी देख लो, मैं तो यही चाह रहा हूँ कि आपके एग्जाम ऑब्जेक्टिव आप घर बैठे तो किसी को रिस्क रिस्क ना लो, और आप भी रिस्क मत लो, बाहर निकल कर रहो, और कोई मतलब फ़ायदा भी नहीं है यहाँ पे करने की, क्योंकि अगर जो किसी की भी कुछ भी होती है कोविड के कारण तो लॉस तो है ही किसी के लिए, हर के लिए लॉस ही है यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे यही चाह रहा हूँ कि आपके एग्जाम तो ऑनलाइन ही हो, लेकिन उसके लिए भी अगर जो ऑनलाइन भी होता है तो आपको तो पढ़ना है तो पड़ेगा ही ना, तो पढ़ना पड़ेगा तो आप ढंग के ढंग से पढ़ते रहो, क्योंकि आपको अगर जो ऑब्जेक्टिव होता है, मान लो वो टाइम तो देंगे नहीं, आप वो बोलेंगे कि मैंने आपको पहले बोल चुका था कि एग्जाम होगा आपका, तो ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी तरीके से भी ले सकते हैं। अगर जो ऑनलाइन लेते हैं तो ऑब्जेक्टिव बेस्ड, ऑब्जेक्टिव बेस्ड में आपको थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, थोड़ा पढ़ना पड़ेगा तो आप उसके लिए प्रिपेयर रहो अच्छे से, पहले से प्रिपेयर रहो। अगर जो ऑफलाइन होता है तो आप अपने सब्जेक्ट पढ़ ही रहे हो अच्छे से, तो उस तरीके से आप अपने अपने आप को इस तरीके से तैयार कर लो ना कि आपका किसी तरीके से भी एग्जाम हो, ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, आपके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़नी चाहिए, आपके रिजल्ट पे कोई इफेक्ट नहीं पड़नी चाहिए। एट एट या नाइन पॉइंटर आने हैं तो आना चाहिए, चाहे ऑनलाइन हो ऑफलाइन हो। तो ये मैं यहाँ पे आपको न्यूज़ लेकर आया था। और आप जो टेंशन ले रहे हो कि आपका एग्ज़ाम, तो मोस्ट प्रोबेबली जो जैसे हमारे जो इनपुट्स आ रहे हैं कॉलेज की साइड से या प्रिंसिपल या फिर हमारे जो टीचर की साइड से, वो यही बोल रहे हैं कि आपका एग्ज़ाम एक्सटेंड होगा अभी, और फ़ी इसलिए लिया गया है ताकि आप थोड़ा हमें मतलब आप थोड़ा पढ़ाई करते रहो, क्योंकि आपका एग्ज़ाम आने वाला है। क्योंकि कोई भी देखो लॉकडाउन या आप मेंटल या कॉलेज जा नहीं रहे हो तो एकदम फ्री हो, क्योंकि कोई भी लेक्चर कैसे फ्री कैसे भर रहा है लेक्चर या क्या हो रहा है वो आपको पता है कि हम किस तरह के मजाक तरीके से कर रहे हैं। तो इसीलिए फ़ी लिया ली लिया गया है कि आप थोड़ा समझो कि आप इंजीनियरिंग कर रहे हो और आपकी थोड़ी डिमांड है, मतलब आपकी आगे जाके आप कुछ करने वाले हो अच्छे, तो आप अपने सब्जेक्ट्स को कम से कम प्रिपेयर करो अच्छे से, ताकि आप पढ़ते रहो। नहीं पढ़ोगे तो फिर प्रॉब्लम आपको होगी, इसलिए तो आप इसका टेंशन मत लो कि एग्जाम होगा कि नहीं, एग्जाम तो होगा ही होगा, ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, वो आप पे वो हम पे डिपेंड, कोई फ़ायदा नहीं है इसका टेंशन लेकर हमें कि ऑनलाइन हो गया ऑफलाइन होगा, जिस तरीके से भी लेंगे हमें देना है। अगर जो हम तो पूरा सपोर्ट कर रहे हैं कि हमारा एग्जाम क्या हो, ऑनलाइन हो, घर बैठे हो, कोई टेंशन नहीं होने वाली। लेकिन अगर जो ऑफलाइन भी होता है तो क्या प्रॉब्लम है, ठीक है दे देंगे जाकर, लेकिन उसके लिए मुझे पढ़ना तो पड़ेगा ना, और अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। तो बस यही प्रिपरेशन करते रहो, आपके सब्जेक्ट्स इतने अच्छे कर लो कि आपका ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, आपके रिजल्ट पे कोई इफेक्ट नहीं पड़नी चाहिए। और एक बात और यहाँ पे मैं ये भी ऐड करना चाहता हूँ कि देखो यहाँ पे सारे सेमेस्टर का लगभग बहुत सारे कैंडिडेट्स, बहुत सारे स्टूडेंट्स हो जाएंगे, कैंडिडेट्स या स्टूडेंट बहुत सारे हो जाएंगे उनके लिए, तो उनके लिए थोड़ा सा सपोर्ट करना और सब चीज़ के लिए अवेलेबल करना, क्योंकि देखो एग्जाम लेंगे ना तो आपको पूरे तरीके से वो अवेलेबल करेंगे, आपको मतलब कोविड फ्री रखने के लिए पूरा तैयारी करेंगे, तो उनके लिए उसके पास भी उनको थोड़ा टाइम मिलना चाहिए और टाइम वो लेंगे ही लेंगे। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि थोड़ी जो अपडेट है ना वो इंक्रीज होगी। देखो पहले डेट धीरे धीरे इंक्रीज हो रही है, क्योंकि उनको उस तरीके से माहौल आपको क्रिएट करना पड़ेगा कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि वो उस तरह का चीज़ें सब चीज़ तैयारी करेंगे आपके लिए, मास्क, सैनिटाइज़र और आपका रूम का सैनिटाइजेशन टाइम बाई टाइम करते रहना पड़ेगा, तो इसलिए तरीके से सब चीज़ करना पड़ेगा, तो इसीलिए वो थोड़ा सा टाइम ले रहे हैं। तो वो मोस्ट प्रोबेबली इंक्रीज डेट इंक्रीज होगा। अगर जो नहीं हो पाता है, सब चीज़ ढंग से अच्छे से नहीं हो पाती है, तब तो फिर आपका एग्जाम क्या होगा, लास्ट में फिर उनको ऑनलाइन लेना ही पड़ेगा। और ऑनलाइन के लिए आप भी कुछ करो, आप भी अपनी टीचर हो या फिर प्रिंसिपल्स को बोलो कि सर प्रॉब्लम है, क्योंकि हमें उनको भी समझना है जो आउट ऑफ स्टेट जो यहाँ से लॉकडाउन में जा चुके हैं वो भी यहाँ पे अभी अवेलेबल नहीं हो सकते, उनके लिए भी हमें, क्योंकि वो भी हमारे फ्रेंड्स ही है, तो उनके लिए भी हमें सोचना है। तो प्लीज़ यहाँ पे आप सपोर्ट करें उनका भी, और आप अपने एग्जाम का प्रिपरेशन अच्छे से करते रहें। Okay then, thank you guys.